हलो दोस्तो स्वागत है आपका प्रो टॉक यूटूब चानल में दोस्तो मिसू की जितने वीडियो होते हैं उसमें एक कॉमन कॉसिन तो होता ही है कि हमारे जो आर्टियो जो होते हैं वो सो तो करते हैं डिलिवर्ट बट हम तक अभी तक पहुंचे ही नहीं होते हैं बट सेलर प्राइब्ल को यह प्रॉब्लम फेस किरना पड़ता है कि में आर्टियो सो करता है और आपको आपको तो लिवर्ट दिखा रहे अच्छोटे सकील पर हमारे ओडर एडर रहते तो उतने प्राब्लम नहीं होते बट जैसे ही आपको और dependence बढ़ना लगें आप ज्यादा order dispatch करोगे तो यह order मैंने मैंने खुद इस problem को face किया है कि यह problem भी हमारा बढ़ता रहता है कि आर्टियो डिलिवर्स हो करते हैं बढ़ हमें मिलते नहीं तो यहाँ पर मैं आपको आज एक छोटा सा बताने वाला हूँ कैसे आप manage कर सकते हो तो देखें यहाँ पर आपको section मिलता है आर्टियो एंड आर्टियो और्डर्स का तो इस section में जब जाओगे आर्टियो एंड रिटर्स पे तो यहाँ पर आपको जो है excel file download करना पड़ेगा आम लोग क्या करते हैं कि हम लोग यह पैनल पर देख लेते हैं कि अच्छा यह हमारा pending बता रहा है यह हमारा जो है वह डिलिबर बता रहा है तो इसमें उतनी information नहीं होती है तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको excel file download करोगे और जब भी date range select करोगे अभी तो क्यूंकि आप फर्स टाइम कर रहे हैं तो आपको तो starting से करना पड़ेगा और यहां पर 30 डेज ही लेता है तो अपको हर जब से आप sell कर रहे हो 30-30 डेज करना पड़ेगा पर डोटो अभी जब आपने वीडियो देख लिया है तो आपको अब daily इससे download कर लेना है तो daily कैसे download करना है कि जैसे माल लीजिए आज 12 तारीक है तो मैं आज का download नहीं करूँगा मैं download करूँगा 11 तारीक को ठीक है तो हम यहां पर download करेंगे 11 तारीक को अभी तो क्यूंकि हम first time कर रहे तो मैं आपको 30 days का data दिखाता हूं कि हम लोग बैक कर लेते हैं 28 से लेकर के हम ले लेते हैं 11 तारी अब हम जब कल से download करेंगे तो कल क्या होगा कि कल 13 तारीक हो जाएगा तो हम यहां पर date train select कर लेंगे 12 तारीक का जो है वो download करेंगे तो अगर आप 14 तारीक को download कर रहे हो तो आप 13 तारीक है एक दिन back करोगे कि 12 नाइट के बाद तक जो भी data है वो हमारे पास आ जाए तो यह करते हैं तो दोस्तों इससे हो क्या कि आपको एक report download हो जाएगा कि कौन कौन से product आपके RTO हुए है और कौन कौन से product आपके return हुए है तो मैं इस Excel sheet को अभी open करता हूँ तो friends यहां पर देख सकते हैं हमारा जो data है वो download हो गया अब दोस्तों जो है उसका खुद का कोई कुरियर सिस्टम नहीं है वो दूसरे कुरियर सिस्टम थर्ट पार्टे दो इसलिके तुरू हमारे product shipment करवाते है और रिसीव करवाते है तो जो भी data वो shipment company उन्हें प्रवाइ तो यहां पर आपको चेक करना है इस टेटस आप जब अभी फर्स्टाइम तो आपको चेक करना पड़ेगा तो थोड़ा problem होगा बहुत सारा data होगा तो आपको क्या करना है कि अगर पेंडिंग में है तो तब तो कोई प्रव्लम नहीं है कि अभी पेंडिंग हमें मिला नही कि देखें यहां पर सो कर रहा है कि 11-12-21 को यह product मिल गया है कि मुझे यह मिल गया तो मैं यह चेक करूंगा कि क्या एक्सपेस बीन से कोई return मुझे 11 तारिक को आया है या नहीं आया है साथी अगर 11 तारिक आपको यह return आ गया तब तो ठीक आप इसे green कर दिए बड़ अगर यह product आपको 11 तारिक को receive नहीं हुआ है तो आप इसे तुरंद जो है highlight कर लिजे और इसके tracking ID में जाकर देखिए कि यह deliver so कर रहा है अगर यहां भी so कर रहा है तो फिर आप express win का मेरे पास number है इस courier का जो पीक अप लियाता है तो मैं इससे call करूंगा कि 11 तारिक को आपने deliver so क प्रोडक्स मेरा अब तक मुझे मिला नहीं साथी दोस्तों मैं इससे क्या करता हूं कि यहां पर case ID मिशु पे यहां पर आप अगर जाओगे support में तो यहां पर मैं आपको so कराता हूं कि यहां पर देख सकते हैं यह पूरा जो है राइजर टिकट पर जाके आपको सेम डे इसका जो सब और नंबर बगएर आपको मिल जाएगा अटेच्मेंट में आप उसका screen shot लेके डाल दीजिए या फिस Excel अलग चार्ट लीजिए जो जो एक्ससीट है और उसका प्रोडक्स का आइडिया और उसका एक्ससीट बनाके यहां पर आप अटेच कर दीजिए तो यह सबसे पहला काम है जो आपको करणा है तो इस तरह आप यहां पर अगर आप डेली रिपोर्ट नाउलोड करोगे तो आपको डेली पता चल जाएगा कि कौन-कौन से प्रोड़ आपके उस हमारे पास आगया है हम आपको कल देंगे या परसो देंगे तो आप तब तो आप रिलेक्स कर सकते हो बट अगर वह भी बोल रहा है कि नहीं मुझे आपका कोई भी कुरियर नहीं आया तो आपको तुरंत केस आईडी कर देना है तो इस तरह आप अपने आटियो से बज सकत आपको पता नहीं चलेगा तो डेली आपको एक्सली जो है वह एक दिन पहले एक दिन बाद का डाउनलोड करना है और आपको उससे पता चलता रहेगा साथी दोस्तों अभी मैं मिश्व के मैंनेज्मेंट के उपर एक पूरा फुल कोर्स बना रहा हूं आपके लिए यूट मिश्व रिटन से लेटेट और भी कोई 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 है तो आप सिधा कमेंट कर सकते हैं या इंस्टाग्राम ते मुझे डिम कर सकते हैं और मैं आपको सिधे रिप्लाइज देगा थेंक्यू फॉर वाचिंग इस वीडियो